Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज Brahmastra Batch की Class-34 है और आज की क्लास में हम लोग general science and life science के top 15 most important question and answer को पढ़ने वाले हैं। ये सभी क्वेश्चन एंड आंसर आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे दोस्तों, तो आज की पूरी क्लास आप लोग बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी इवनिंग 7 पीएम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग शाम को 7 बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए। इससे आपकी तैयारी GK/GS में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले एग्जाम में आप लोग GK/GS में बहुत अच्छा सा स्कोर कर पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, गन्ने में निम्नलिखित में से किस प्रकार की जड़ें पाई जाती हैं? Which of the following types of roots is found in sugar cane? First option है प्रॉप जड़ें, सेकंड ऑप्शन है स्टल्ट जड़ें, थर्ड ऑप्शन है नीमेटोफोर, फोर्थ ऑप्शन है नोड्यूलोज जड़ें। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, गन्ने में निम्नलिखित में से किस प्रकार की जड़ें पाई जाती हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, स्टल्ट जड़ें। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, बी समूह विटामिन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Consider the following statements about B group vitamins. First option है उनमें से अधिकांश कार्बनिक अम्ल हैं। सेकंड ऑप्शन है उनमें से अधिकांश पानी में घुलनशील हैं। थर्ड ऑप्शन है उनमें से अधिकांश शरीर में संश्लेषित होते हैं। उपयुक्त कथनों में से कौन सा अथवा कौन से सही हैं? फर्स्ट ऑप्शन है केवल 1 और 3, सेकंड ऑप्शन है केवल 2, थर्ड ऑप्शन है केवल 1 और 2, या फोर्थ ऑप्शन है 1 और 2 और 3। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, केवल 2, उनमें से अधिकांश पानी में घुलनशील हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है शरीर की बीमारियां और प्रभावित भाग में? Which of the following is not correctly matched disease and affected parts of the body? First option है त्वचा शोथ और त्वचा, सेकंड ऑप्शन है ग्लोसिटिस जीभ, थर्ड ऑप्शन है पेरिटोनिटिस पेट, फोर्थ ऑप्शन है सिस्टिटिस सीकम।
बताइएगा दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, सिस्टिस सीकम। ये सुमेलित नहीं है और ये तीनों हमारे सुमेलित हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किसी निश्चित समय पर त्वरण को क्या कहते हैं? What is called acceleration at a given time? First option है औसत त्वरण, सेकंड ऑप्शन है तात्क्षणिक त्वरण, थर्ड ऑप्शन है परिवर्तनशील त्वरण या फोर्थ ऑप्शन है शून्य त्वरण। बताइएगा दोस्तों, किसी निश्चित समय पर त्वरण को क्या कहते हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, तात्क्षणिक त्वरण। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अप्रत्याशित टक्कर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? Which of the following statements about inelastic collision is not correct? First option है रेखीय संवेग संरक्षित रहता है, सेकंड ऑप्शन है गतिज ऊर्जा संरक्षित रहती है, थर्ड ऑप्शन है कुल ऊर्जा संरक्षित रहती है या फोर्थ ऑप्शन है इसमें शामिल कुछ या सभी बल गैर संरक्षी प्रकृति के हो सकते हैं। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, अप्रत्याशित टक्कर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, गतिज ऊर्जा संरक्षित रहती है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाइड्रोलिक लिफ्ट निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित है? Hydraulic lift is based on which of the following principles? First option है पास्कल का नियम, सेकंड ऑप्शन है बर्नौली का सिद्धांत, थर्ड ऑप्शन है स्टोक का नियम, फोर्थ ऑप्शन है टोरिसेली का नियम। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, हाइड्रोलिक लिफ्ट निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, पास्कल का नियम पर। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, जब किसी पिंड का घनत्व तरल पदार्थ के घनत्व के बराबर हो तो क्या होता है? What happens when the density of a body is equal to the density of a fluid. First option है यह तैरता है, सेकंड ऑप्शन है यह डूबता है, थर्ड ऑप्शन है यह लटका रहता है, या फोर्थ ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, जब किसी पिंड का घनत्व तरल पदार्थ के घनत्व के बराबर हो तो क्या होता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, यह लटका रहता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, सेकंड पेंडुलम की परिभाषा क्या है? What is the definition of second pendulum. First option है यह पेंडुलम जो एक सेकेंड में एक पूरा घुमाव पूरा करता है। सेकेंड ऑप्शन है एक पेंडुलम जो एक सेकेंड में दो बार घुमाता है। थर्ड ऑप्शन है एक पेंडुलम जिसकी लंबाई एक सेकेंड है, या फोर्थ ऑप्शन है एक पेंडुलम जिसका आविष्कार सेकंड्स में किया था। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, सेकंड पेंडुलम की परिभाषा क्या है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, एक पेंडुलम जो एक सेकेंड में एक पूरा घुमाव पूरा करता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस बीमारी को अक्सर शीतकालीन उल्टी बग के रूप में जाना जाता है? Which disease is often referred to as the winter vomiting bug? First option है रोटा वायरस, सेकेंड ऑप्शन है एडेनो वायरस, थर्ड ऑप्शन है नोरो वायरस, फोर्थ ऑप्शन है आर्वो वायरस। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, किस बीमारी को अक्सर शीतकालीन उल्टी बग के रूप में जाना जाता है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी नोरोवायरस को। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, ऐरावत क्या है जो हाल ही में चर्चा में है? What is Airavat which is is in news recently? First option है पनडुब्बी, सेकेंड ऑप्शन है एआई सुपर कंप्यूटर, थर्ड ऑप्शन है फाइव जी सक्षम ड्रोन या फोर्थ ऑप्शन है हाल ही में खोजा गया एक्सोप्लेनेट। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, ऐरावत क्या है जो हाल ही में चर्चा में है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B AI super computer है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में खोजी गई नई तरह की चट्टान को क्या नाम दिया गया है जिसमें मनुष्यों द्वारा त्यागे गए प्लास्टिक और पॉलीमर शामिल हैं? What name has been given to a recently discovered new kind of rock that consists of plastic and polymers discarded by humans? First option है प्लास्टिस्टोन, सेकंड ऑप्शन है एंथ्रोक्वार्ट्ज, थर्ड ऑप्शन है सिंथोलिथ, फोर्थ ऑप्शन है पेट्रोजेम। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, हाल ही में खोजी गई नई तरह की चट्टान को क्या नाम दिया गया है जिसमें मनुष्यों द्वारा त्यागे गए प्लास्टिक और पॉलीमर शामिल हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए प्लास्टिस्टोन। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, सड़े हुए अंडों की विशिष्ट गंध के लिए कौन सी गैस जिम्मेदार है? Which gas is responsible for the characteristics smell of rotten eggs? First option है ऑक्सीजन, सेकेंड ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड, थर्ड ऑप्शन है हाइड्रोजन, फोर्थ ऑप्शन है हाइड्रोजन सल्फाइड। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, सड़े हुए अंडों की विशिष्ट गंध के लिए कौन सी गैस जिम्मेदार होती है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D hydrogen sulphide. ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, वह प्रक्रिया क्या है जिसके द्वारा पानी की बूंदें मिलकर बड़ी बूंदें बनाती हैं और ऊर्जा के रूप में गिरती हैं? What is the process by which water droplets combine to form larger droplets and fall as rain? First option है वाष्पीकरण, सेकंड ऑप्शन है उच्च बनाने की क्रिया, थर्ड ऑप्शन है वाष्पीकरण, फोर्थ ऑप्शन है संलयन। बताइएगा दोस्तों, वह प्रक्रिया क्या है जिसके द्वारा पानी की बूंदें मिलकर बड़ी बूंदें बनाती हैं और ऊर्जा के रूप में गिरती हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी संलयन प्रक्रिया कहलाती है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हीलियम गैस का रासायनिक प्रतीक क्या है जो गुब्बारों और हवाई जहाजों में उपयोग के लिए जानी जाती है? What is the chemical symbol of helium gas which is known for its use in balloons and aeroplanes? First option है एच, सेकेंड ऑप्शन है एच ई, थर्ड ऑप्शन है एच जी या फोर्थ ऑप्शन है एच ए। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, हीलियम गैस का रासायनिक प्रतीक क्या होता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B H E. ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, कौन सी गैस श्वसन संबंधी स्थितियों के उपचार में उपयोग की जाती है और आमतौर पर चिकित्सा प्रयोजनों के लिए सांस के माध्यम से ली जाती है? Which gas is used in the treatment of respiratory condition and is commonly inhaled for medical purpose? First option है ऑक्सीजन, सेकंड ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड, थर्ड ऑप्शन है नाइट्रोजन, फोर्थ ऑप्शन है नाइट्रस ऑक्साइड। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, कौन सी गैस श्वसन संबंधी स्थितियों के उपचार में उपयोग की जाती है और आमतौर पर चिकित्सा प्रयोजनों के लिए सांस के माध्यम से ली जाती है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D nitrous oxide. ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट भी थे दोस्तों। तो आज की पूरी क्लास आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी और सारे फैक्टों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना कमेंट कमेंट बॉक्स में करना मत भूलिएगा। ठीक है दोस्तों, थैंक यू सो मच दोस्तों।